वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ मैं।
लगातार जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जय हिंद friends, welcome to success ek jid। और आज हम बात करेंगे कर्नाटक के प्रथम युद्ध के बारे में कि इस युद्ध के कारण क्या थे, कब ये युद्ध लड़ा गया था, इस युद्ध में कौन-कौन सी घटनाएं घटित हुई थी और इस युद्ध के परिणाम क्या थे। इन सब के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अंग्रेजों ने पूर्व में भारत के साथ व्यापार करने के लिए इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ की अनुमति से 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में भारत में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। इस कंपनी ने कलकत्ता, बम्बई तथा मद्रास के विभिन्न स्थानों पर अपनी बस्तियां स्थापित कर ली। अंग्रेजों के व्यापारिक केंद्र अर्थात बस्तियों को फैक्ट्री अथवा कारखाना कहा जाता था, जिनका प्रशासन गवर्नर और उसकी परिषद की देखरेख में चलाया जाता था। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को फ्रांसीसियों ने जो है चेतावनी दी। उन्होंने सोलह ईस्वी में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। फ्रांसीसियों ने धीरे धीरे पांडिचेरी, चंदरनगर, मॉरिशस द्वीप आदि महत्वपूर्ण स्थानों पर अपने व्यापारिक केंद्र स्थापित कर लिए। अति शीघ्र ही इन दोनों शक्तियों के बीच भारत में युद्ध आरंभ हो गए। भारतीय व्यापार पर एकाधिकार स्थापित करने के लिए अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के बीच तीन कर्नाटक के युद्ध लड़े गए। अंत में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को बुरी तरह से पराजित कर दिया। फ्रांसीसियों तथा अंग्रेजों के बीच जो तीन युद्ध हुए थे, आज हम सबसे पहले कर्नाटक के प्रथम युद्ध के बारे में चर्चा करते हैं। कर्नाटक का जो प्रथम युद्ध था वो 1746 से लेकर 1768 तक लड़ा गया था। सबसे पहले हम इस युद्ध के कारणों के बारे में चर्चा करते हैं। अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के बीच हुए कर्नाटक के प्रथम युद्ध के कारण निम्नलिखित हैं, जिनमें सबसे पहला है औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात मुगल साम्राज्य का पतन एवं विघटन होने लगा था। यूरोपीय शक्तियां इस अवस्था का लाभ उठाना चाहती थी। नंबर दूसरा कारण है अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी तथा फ्रांसीसी कंपनी के बीच व्यापारिक शत्रुता दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जा रही थी। दोनों ही कंपनियां भारतीय व्यापार पर एकाधिकार करना चाहती थी। नंबर तीसरा कारण है कर्नाटक में उस समय उत्तराधिकार के प्रश्न पर राजनीतिक उथल-पुथल मची हुई थी। दोनों शक्तियां इसका लाभ उठाना चाहती थी। नंबर चार है यूरोप में 1744 ईस्वी में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार संबंधी मामले पर यूरोप में फ्रांस तथा इंग्लैंड के बीच युद्ध चल रहा था, अतः भारत में भी दोनों कंपनियों के बीच युद्ध आरंभ हो गया।
ये थे इस युद्ध के कुछ कारण। अब हम इस युद्ध की घटनाओं के बारे में चर्चा करते हैं। 1745 ईस्वी में एक अंग्रेजी जलबेड़ा बोर्नेट की अधीनता में कोरोमंडल तट पर आ पहुंचा। डुप्ले ने युद्ध की आशंका को देखते हुए मॉरिशस के गवर्नर बोर्दोनाइस के नेतृत्व में फ्रांसीसी जल सेना मंगवा ली, परंतु बोर्दोनाइस के पहुंचने से पहले ही अंग्रेजी सेनापति वार्नेट की मृत्यु हो गई। उसके बाद पेटन नामक व्यक्ति ने सेना की कमान संभाल ली, परंतु फ्रांसीसियों ने उसे पराजित कर मद्रास का घेरा डाल लिया। वहां के अंग्रेज गवर्नर निकोलस मोरस ने अतिशीघ्र ही फ्रांसीसियों के समक्ष हथियार डाल दिए। डुप्ले ने मद्रास पर अधिकार कर लिया। यद्यपि कर्नाटक के नवाब अनबरुद्दीन ने भी अपने पुत्र के नेतृत्व में मद्रास पर अधिकार करने के लिए सेना भेजी, परंतु फ्रांसीसी सेनापति पारादीस ने उसे भी। इसके पश्चात फ्रांसीसियों ने पांडिचेरी के दक्षिण में 12 मील दूर स्थित डेविड दुर्ग पर घेरा डाल दिया। अंग्रेजों ने भी 1748 ईस्वी में पांडिचेरी का घेरा डाला, परंतु उन्हें सफलता नहीं मिली। अब हम इस युद्ध के परिणामों के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहला परिणाम था कि यूरोप में इंग्लैंड तथा फ्रांस के बीच शांति स्थापित हो जाने के परिणाम स्वरूप भारत में भी दोनों कंपनियों के बीच एक्स ला सैपल की संधि हो गई थी। दोनों ने एक दूसरे के जीते प्रदेश लौटा दिए। दूसरा परिणाम था, इस युद्ध के परिणाम स्वरूप दोनों ही कंपनियों ने जल सैनिक शक्ति पर अत्यधिक बल दिया। तीसरा परिणाम था, कर्नाटक के प्रथम युद्ध के पश्चात डुप्ले तथा फ्रांसीसी कंपनी की शक्ति बहुत बढ़ गई। नंबर चौथा परिणाम था, इस युद्ध के पश्चात अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों ने भारतीय राजनीति में रुचि लेनी आरंभ कर दी। और जो पांचवा परिणाम था वो था कर्नाटक के प्रथम युद्ध में मिली पराजय से अंग्रेजों की प्रतिष्ठा को गहरा धक्का लगा था। तो ये थे कर्नाटक के प्रथम युद्ध के बारे में कंप्लीट जानकारी। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। और भी नई अपडेट के लिए जुड़े रहिए। आगे की आने वाली वीडियो में हम कर्नाटक के दूसरे और तीसरे युद्ध के बारे में चर्चा करेंगे। तो तब तक के लिए जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ।